हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं yes bank के बारे में। Yes bank के लिए क्वार्टर थ्री से पहले एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आई है, जो कि मैं आपको इस वीडियो के थ्रू बताने वाला हूं। और यहां पे जो क्वार्टर थ्री है वो कितना ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट पार्ट प्ले करेगा yes bank की ओवरऑल जर्नी के लिए, वो भी मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। और यहाँ से हाल फिलहाल की बात करें तो कितने टारगेट आप एक्सपेक्ट करके चल सकते हो। और यहाँ पे अगर हम देखें तो रिटेल इन्वेस्टर्स जिन्होंने यहाँ पे पैनिक सिचुएशन में आके अपना माल बेचा है, उनका माल किसने उठाया है वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। आपको बहुत ही ज़्यादा शौक लगने वाला है डेटा जो मैं आपको इस वीडियो के थ्रू दिखाऊंगा उसे देखकर। तो वीडियो आप पूरी देखिए, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। अब जब फ्राइडे की क्लोजिंग हुई तो yes bank में अगर आप देखोगे करीबन पौने तीन परसेंट के आसपास का अपसाइड मूवमेंट देखने को मिला था, यानी कि बीस रुपये सत्तर पैसे के आसपास की क्लोजिंग yes bank के अंदर आपको देखने को मिली। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ओवरऑल मार्केट जो कल का था वो गिरावट वाला देखने को मिला और बैंक निफ्टी भी आपको डाउन साइड मूवमेंट दिखाती हुई नजर आई। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ अच्छी हुई कि yes bank की जो क्लोजिंग हुई वो आपको पॉजिटिव साइड पर देखने को मिली और एक अच्छा मूवमेंट करीबन पौने तीन परसेंट के आसपास का जो क्लोजिंग के साथ हमें देखने को मिला। वहीं अगर हम बात करें पिछले इसके एक महीने के रिटर्न्स के बारे में, करीबन 20 परसेंट के आसपास के रिटर्न्स हैं और पिछले छः महीने में भी काफ़ी ज़्यादा शानदार रिटर्न्स दिए हैं। यानी कि अगर आप इसकी शॉर्ट टर्म रिटर्न प्रोफाइल देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन नज़र आती है। इसका मतलब ये है कि जिन भी लोगों ने शॉर्ट टर्म के हिसाब से निवेश किया होगा उनको तो एक अच्छा खासा रिटर्न यहाँ पे मिलना स्टार्ट हो चुका है। लेकिन अब दिक्कत यहाँ पे आती है कि क्या इसमें हमें इस टाइम पे बने रहना चाहिए या फिर एग्जिट कर देना चाहिए, तो वो भी मैं आपको इस वीडियो में पूरी तरीके से बताने वाला हूं। अब मैं सबसे पहले आपको एक रिपोर्ट पर लेके चलता हूं जिसमें आपको ये क्लैरिटी मिलेगी कि आखिर जो ट्रेडिंग है वो सोमवार से किसके लिए बंद होने वाली है। तो आप यहाँ पे देखो, आ, बताया गया है कि जो yes bank की इनसाइडर ट्रेडिंग है वो बंद होने वाली है। यानी कि सेबी की तरफ से बोल दिया गया है कि जो फर्स्ट जनवरी यानी कि एक जनवरी से आ, अगले अगर आप देखोगे 48 घंटे तक आपको जो इनसाइडर ट्रेडिंग है वो yes bank में बंद देखने को मिलेगी। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर जो क्वार्टर थ्री के नंबर्स है वो ऑलरेडी बन चुके हैं, सामने आ चुके हैं। कंपनी के पर्सनल्स, कंपनी के ऑफिशियल्स को ऑलरेडी सारी चीज़ें पता लग गई हैं और इसी चक्कर में यहाँ पर जो इनसाइडर ट्रेडिंग है वो बंद कर दी गई है। यानी कि इस पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन से कोई भी कंपनी के अंदर का बंदा या फिर कंपनी के ऑफिशियल्स हम जिनको बोल सकते हैं वो फ़ायदा ना उठाएं, इस वजह से इनसाइडर ट्रेडिंग को बंद किया जाता है। तो पहली अपडेट मैंने यहाँ पे आपको बता दी। अब मैं आपको दूसरी अपडेट पर लेके चलता हूँ। उससे पहले मैं आपको एक बड़ा जो डेटा है वो दिखाता हूँ, जिससे आपको एक क्लैरिटी मिलेगी कि आखिर मार्केट में जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं उनके साथ हमेशा धोखा ही क्यों होता है। आप यहाँ पर देखो, yes bank की लेटेस्ट शेयर होल्डिंग दिखा रहा हूँ, यानी कि लेटेस्ट मंथ की। इसमें अगर आप देखोगे जहां पिछले पाँच महीने से करीबन पैंतालीस छियालीस पैंतालीस छियालीस परसेंट के आसपास रिटेलर्स अपनी होल्डिंग्स बनाए हुए थे, वो अचानक से इस महीने में अट्ठाईस परसेंट पे आ गई, यानी करीबन करीबन आधी हो गई है। अब इससे क्या पता चलता है कि जब मार्केट में yes bank के शेयर में थोड़ी बहुत बीच में जो गिरावट हुई थी, वहाँ पे लोगों ने पता नहीं किसके इन्फ्लुएंस में आके, या फिर आप बोल सकते हो निर्मल बांग, या फिर अगर आप यहाँ पे देखोगे तो और भी बहुत सारे ब्रोकरेज हाउसेज हैं जो हमेशा दस बारह रुपए के टारगेट देते हैं, नाम आप खुद से मेरे ख्याल से कमेंट में बता ही दोगे। तो उनके इन्फ्लुएंस में आके हो भी सकता है कि यहाँ पर जो रिटेलर्स हैं उन्होंने अपनी होल्डिंग्स बिल्कुल कम कर दी। अब इसका सबसे बड़ा जो फ़ायदा उठाया है वो उठाया है एफ I I यानी कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने, जिनकी होल्डिंग्स करीबन आठ परसेंट के आसपास होती थी। उन्होंने पहले अपनी होल्डिंग्स को बढ़ाकर ग्यारह परसेंट किया, फिर बारह परसेंट से ऊपर ले गए, और अब जो रिसेंट डेटा निकल के आया उसमें इकतीस थर्टी वन परसेंट नज़र आता है, जहां पे पहले retail investors one of the major stake holder नज़र आते थे, अब यहाँ पे एफ I I's नज़र आ रहे हैं। तो ये आप समझ पा रहे हो कि जहां रिटेल इन्वेस्टर्स से माल छीना गया, वहीं एफ I I's ने इसको अपॉर्चुनिटी को कैच कर लिया। और यहाँ पे केवल एफ I I's ही नहीं है, आप डी I I's देख लो, डी I I's की होल्डिंग जो करीबन बयालीस तैंतालीस परसेंट हुआ करती थी, वो आज के टाइम पे पचास परसेंट हो गई है। आप यहाँ पे समझ पा रहे हो कि अपॉर्चुनिटी कितनी बड़ी दिखाई दे रही है लोगों को। तो जिनको अपॉर्चुनिटी दिखाई दे रही है लॉन्ग टर्म के हिसाब से, उन्होंने तो अपनी होल्डिंग्स यहाँ पे बढ़ा दी है, और ऐसे वैसे नहीं बढ़ाई है, एक अच्छी खासी परसेंटेज के साथ बढ़ाई है। और जिन भी लोगों को हमेशा यही लगा रहता है कि दस रुपये चला जाएगा, बारह रुपये चला जाएगा, मेरा लॉस हो जाएगा, तो उनका डेटा भी मैंने आपको दिखा दिया कि उनका ये जो पैनिक सिचुएशन वाला सिनेरियो है वो रिटेल इन्वेस्टर्स को लेके अपनी होल्डिंग्स कम कर दी है। तो ये तो मैंने आपको दिखा दिया है कि कभी भी अपनी रिसर्च पे डाउट ना करें और किसी के गलत इन्फ्लुएंस में आके गलत डिसीजन ना लें। अब ये हो गई कुछ शेयर होल्डिंग पे अपडेट। अब मैं आपके आपको दिखाता हूँ कुछ और भी अपडेट्स जो निकल के आ रही हैं जो कि रिलेटेड हैं आपको yes bank से। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आरबीआई ने एक लेटेस्ट डेटा भी यहाँ पे अपलोड किया था, जिसमें बताया गया था कि जो बैंक की लेंडिंग है वो पिछले 11 साल में अभी तक की हाईएस्ट साइड पे चली गई है और जो बैड डेट्स थे वो पिछले सात साल में अगर हम देखें तो सबसे कम है। यानी कि अगर आप देखोगे तो बताया गया है कि ओवरऑल बैंक्स का जो परफॉर्मेंस है वो कितना ज़्यादा यहाँ पे बढ़ते हुए नज़र आया है। और इसमें सबसे बड़ा हाथ भी अगर आप देखोगे तो जो बैंक्स के एनपीएस वगैरह भी काफ़ी हद तक कम हुए हैं। अब yes bank की बात करें तो जहां yes bank की एनपीएस करीबन चौदह पंद्रह परसेंट नज़र आते थे, वो अब आपको एक दो परसेंट नज़र आने वाले हैं इनके क्वार्टर थ्री के नंबर्स में। और इसका रीज़न आपको सभी को बताया तो बार बार उस चीज़ को रिपीट करने का कोई मतलब नहीं बनता है। साथ के साथ एक और अपडेट निकल के आई थी जिसमें बताया गया था कि yes bank को यहाँ पे आरबीआई की तरफ से अप्रूवल मिल गया है कि वो यहाँ से एक कार्लिल और वर्वेंटा होल्डिंग से जो कैपिटल रेजिंग है वो कर सकते हैं, जिसका फ़ायदा आपको इसके शेयर प्राइस में देखने को मिला। अब Q3 सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों बन जाता है? अब देखो यहाँ पे आपको जेसी फ्लावर की एआरसी का इम्पैक्ट देखने को मिलेगा सबसे पहली बात तो इनके एनपीएस आपको बहुत हद तक कम होते नजर आ जाएंगे Q3 में, जिसका आ, मतलब क्या होगा, इनके जो बैलेंस शीट है, इनके जो कैश फ्लोज हैं वो काफ़ी हद तक इम्प्रूव्ड नज़र आएंगे। फिर अगर आप यहाँ पे देखो तो प्रोविजनिंग जो कि पिछले क्वार्टर में बढ़ा दी थी, शायद इंटेंशनली भी बढ़ाई गई हो, क्योंकि ओवरऑल इनकम तो बढ़ी थी लेकिन जो नेट प्रॉफिट था वो कम हो गया था, जस्ट because कि यहाँ पे बैंक ने अपनी प्रोविजनिंग हाई कर दी थी। तो इस बारी हो सकता है प्रोविजनिंग कम करें सो that net profit बहुत ज़्यादा हायर साइड पे चला जाए। फिर अगर आप यहाँ पे देखोगे तो मार्जिन्स में इंप्रूवमेंट हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखो तो फंड रेजिंग वगैरह बहुत सारी चीज़ें हुई हैं। तो Q3 यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करेगा और यहाँ से आगे की जो जर्नी है वो काफ़ी हद तक डिसाइड करने वाला है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए आपको क्या लगता है कि Q3 जो है वो कैसा आने वाला है, अच्छा या फिर बुरा। बाकी फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।